गाइस ये क्या हुआ, मिस्टर मीट सिटी में घुस चुका है और इसने सिटी में खून ही खून को मचा दिया। देखो भाई ये सभी को मार रहा है और भाई तुम्हें आगे देखना होगा क्या होने वाला है हमारे साथ और सिटी के साथ। वीडियो में बने रहो। तो यार देखो जैसे मैं घर से बाहर निकलता हूँ स्कूल जाने के लिए तभी मेरे पे एक कॉल आता है और ये होता है भाई कॉल मिस्टर मीट का। यानी गाइस इसे मैं देख के भाई बहुत ज़्यादा डर जाता हूँ और जैसे मैं कॉल को उठाता हूँ तो मिस्टर मीट मुझसे ये कहता है, अब सुन, मैंने तेरे दोस्त को पकड़ लिया है और तू मेरे तीन काम नहीं करेगा तो मैं तेरे दोस्त को मार डालूंगा। अच्छा मिस्टर बीट मुझको बताओ वो कौन सा काम करना है। काम नहीं, वो तीन चैलेंज होने वाले हैं और पहला चैलेंज आने वाला है आपको, रुको। और गाइस ये सुन के मेरी ऐसी की तेसी हो जाती है और फिर मैं ये सोचने लग जाता हूँ कि वो तीन काम कैसे होने वाले हैं जिसके लिए मिस्टर मीट ने मुझको और मेरे दोस्त को पकड़ा है। और हाँ यार मैं मिस्टर मीट का काम क्यों करूँ, वो तो एक इंसान है ही नहीं यार, वो तो एक दानव है जो कि भाई इंसानों को कुत्तों की जानवरों की तरह मार के खा जाता है। हाँ तो यार मैं उसका काम करना तो नहीं चाहता, पर यार क्या करूँ, करना तो पड़ेगा क्योंकि यार वो मेरे दोस्त को भी मार देगा और मुझको भी। पर एक सेकंड यार, उसका अभी तक चैलेंज आया क्यों नहीं। तो हाँ तो गाइस जैसे चैलेंज का नाम लेता हूँ तो चैलेंज आ भी जाता है और इस चैलेंज में लिखा था कि सुप्रा को ब्लास्ट करना है बीच पे जाके। तो गाइज इस वाले चैलेंज को करने के लिए मैं जेड एक्स टेन are से तो जाऊंगा नहीं बिल्कुल भी। हाँ गाइज इस वाली बाइक से बिल्कुल भी नहीं जाने वाला। तो हाँ तो गाइज देखो भाई मैं इन तीनों कार में से एक कार में जाने वाला, वो भी गाइज मैं कौन सी सुपर कार में, क्यों भाई इतनी तेज भागती है, एरोप्लेन को भी पीछे छोड़ देती है। और देखो भाई मैं सुपर कार में क्यों जा रहा हूँ, क्योंकि भाई मिस्टर मीट ने मुझे पकड़ लिया तो मैं यहाँ से भाग जाऊँगा और इसलिए मैं ले जा रहा हूँ जी टी मस्टंग कार जो कि बहुत तेज भागती है। तो फिर मैं निकल जाता हूँ मस्टंग से सुप्रा को ढूंढने के लिए।
Run.
तो फिर थोड़ी दूर जाने के बाद मुझे याद आता है जो मिस्टर बीट ने जिस सुप्रा को फोड़ने के लिए कहा वो तो एक रेड सुप्रा है। तो अगर मैंने सुप्रा को फोड़ दिया तो पुलिस मुझे फोड़ देगी यार। तो यार जो बात मैं बोल देता हूँ तो वो करके रहता हूँ, लेकिन पर मेरे दोस्त को कुछ नहीं होना चाहिए ना यार। तो इसी गुस्से में मैं सुप्रा को फोड़ने आ जाता हूँ। तो आप लोग देख सकते हो यहाँ पर मुझे दिख चुकी है रेड कलर की सुप्रा। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो यार कितनी अच्छी लग रही है रेड कलर की सुप्रा। तो अभी मैं फोड़ने वाला हूँ उस रेड कलर की सुप्रा को, वो भी स्टिकी बम से। तो अचानक से मुझे बहुत ही ज़्यादा गुस्सा आ जाता है तो मैं स्टिकी बम को इन चारों तरफ से लगा देता हूँ। तो यहाँ पर मैंने आप लोग देख सकते हो इतनी जल्दी से इतने सारे स्टिकी बम लगा दिए हैं। तो भाई जल्दी से फोड़ देते हैं, पुलिस आने वाली है। पर एक सेकंड भाई मेरी कार भी है यहाँ पर, मेरी कार भी फट सकती है। तो जल्दी से अपन सुप्रा से थोड़ी दूर लेके चलते हैं, वरना जैसे सुप्रा फटेगी तो हम दोनों भी फट सकते हैं। तो अभी अपन सुप्रा से इतनी दूर आ चुका है तो जल्दी से सुप्रा को फोड़ते हैं, एक दो तीन। तो मुझे सुप्रा को फोड़ के बहुत ही ज़्यादा खुशी हो चुकी है क्योंकि मेरा पहला चैलेंज कंप्लीट हो चुका है। तो फिर मैं बहुत ही ज़्यादा खुश हो जाता हूँ, तो अपनी मस्टंग जीटी कार को लेकर अपने घर की ओर निकल जाता हूँ।
Two hours Later.
तो हाँ तो यार आप लोग देख सकते हो मेरे पीछे पड़ चुकी है तीन पुलिस की कार। तो हाँ तो यार गाइज आप लोग ये देखो मैंने हवा में पुलिस को उड़ा दिया है। तो चलते जल्दी से अपने घर। और गाइज ये देखो भाई मेरा एक्सीडेंट हो गया है, तो फटाफट से चलते हैं।
तो ऐसा लग रहा है दिल गार्डन गार्डन हो रहा है।
तो अभी तो पुलिस से बच के मैं आ चुका हूँ घर पर, और यार बड़ी मुश्किल से बचा हूँ यार। और गाइज मैं घर पर आके भाई मिस्टर मीट का चैलेंज का इंतज़ार करने लग जाता हूँ, पर यार अभी तक तो मिस्टर मीट का चैलेंज आया नहीं है। मुझे लगता है यार मेरे दोस्त को उनने मार दिया है। और भाई जैसे ही वेट करता हूँ तो तभी भाई थोड़ी देर बाद मिस्टर मीट का चैलेंज आ जाता है। और देखो भाई चैलेंज में दिया है इनने बीस किल करने, यानी भाई ज़ॉम्बी को बीस किल करने। भाई ये तो बड़ा खतरनाक दे दिया भाई, ये तो बहुत ही ज़्यादा मुमकिन है। और देखो गाइस चलो कोई बात नहीं, मैं हार मानने वाले में से नहीं हूँ। क्यों? क्योंकि भाई मिस्टर मीट से मुझे अपने दोस्त की जान बचानी है और भाई अपनी भी। तो चलो यार ज़ॉम्बी को मारने चलते हैं। पर एक सेकंड यार मैं एक चीज़ को देखता हूँ, मेरी सारे कारें कहाँ चली गई। तो जैसा कि यार आपको पता है मेरी इतनी सारी कारें खड़ी थी, ग्रीन ग्रीन कलर की लैम्बोर्गिनी, फरारी और भाई ग्रीन कलर की फॉर्च्यूनर, जो कि यहाँ पर नहीं है। मुझे लगता है यार मिस्टर मीट ने उन सारी कारों को छुपा लिया है यार, अब मैं तो उन्हें मार भी नहीं सकता, मैं यहाँ पर क्या करूँ। तो यार गाइज हाँ मेरे को तो अभी याद आया कि मेरे पे एक जादुई जेट पैक है।
नहीं, झूठ बोल रहा है।
तो यार गाइज नहीं मैं झूठ नहीं बोल रहा, अभी रुको मैं आपको जाके दिखाता हूँ। आप लोग देखो भाई मैंने ये छुपा के रख रखा है रेड कलर का जेट पैक। तो इसी जेट पैक से मारने जाने वाले हम ज़ॉम्बी को, यानी किल करने। तो देखो गाइज मैं आ चुका हूँ एयरपोर्ट पे, जहाँ पर भाई ज़ॉम्बियों ने कब्जा कर रखा है। और जैसा कि आपको पता है जो भी भाई एयरपोर्ट पे आता है ज़ॉम्बी उसे कच्चे जानवरों की तरह चबा जाते हैं, जैसे भाई मिस्टर मीट चबा जाता है। और गाइज जैसे मैं इन ज़ॉम्बियों के ऊपर आता हूँ ना, ये भाई मक्खियों की तरह भिन भिनाने लग जाते हैं। मन करता है इन्हें चप्पल लेके कुत्ता बना दूं, यानी भाई मारे मारे चले जाऊं। तो यार गाइज आप लोग देख सकते हो ये कुत्तों की तरह लड़ लड़ के ये कह रहे हैं, अरे अरे इसे मैं खाऊंगा, अबे तू पीछे हट, इसे मैं खाऊंगा, चल हट पीछे, अबे जल्दी से नीचे उतर नीचे उतर, मैं खाऊंगा इसे, अबे अबे ऐसा मैं खाऊंगा, पीछे हट जल्दी से, मेरा फूफा बदमाश है, चाचा बदमाश है, दादा बदमाश है। और भाई इन सब की बातें सुन के मेरी सूसू निकल गई थी। और ये सब ये कहते हैं अरे अरे ये पानी कहाँ से आ रहा है, अब्बा ये दिन में पानी कहाँ से आने लग गया, कितना नमकीन सा स्वादिष्ट सा ये पानी है। अब गाइस यार ये सोच रहे थे कि उनके ऊपर पानी बरस रहा है, नहीं यार इनके ऊपर तो मैंने टॉयलेट कर दिया है।
गजब बेइज्जती है।
तो यार देखो गाइस इनमें ज़ॉम्बियों को ऐसे मार तो नहीं सकता था, तभी मैं इन ज़ॉम्बियों से थोड़ा दूर चले जाता हूँ और फिर भाई थोड़ा आइडिया लगाता हूँ। तो देखो यार गाइस तभी मैं आ जाता हूँ अपने भाई एयरपोर्ट के एरोप्लेन पे, जो कि भाई मुझे बहुत ज़्यादा गुस्सा आ चुका था। मैं इन सारे ज़ॉम्बियों को मारने वाला हूँ, इन्होंने मुझे बहुत ही ज़्यादा गुस्सा दिला दिया था।
और गाइज आप लोग ये भी देख सकते हो कि मैं इस एयरपोर्ट के एरोप्लेन के ऊपर खड़ा भी हूँ और चल भी रहा हूँ। अभी मैं इन सारे ज़ॉम्बियों को मारने वाला हूँ। तो अब देखो गाइज मैं इन सारे ज़ॉम्बियों को किससे मारने वाला हूँ। तो पहले अपनी भाई गन निकालता हूँ, छोटी वाली। इस छोटी वाली गन से जैसे मैं मारता हूँ, चार पांच बार चलाता हूँ, इससे तो बिल्कुल भी नहीं मरते। तो फिर देखो गाइज मैं इस गन को छोड़ के इससे बड़ी वाली गन निकालता हूँ, इससे मारता हूँ। मैं सोचता हूँ इससे मर जाए, इससे थोड़े बहुत मरते, ज़्यादा नहीं मरते। फिर मैं इसे भी हटा देता हूँ। तो फिर यार मैंने सोचा क्यों ना तोप से मारा जाए, और मैं तोप से मारता हूँ तो आप लोग देख सकते हो एक ही बारी में चार पांच जने मर रहे थे। तो फिर मैं तोप से ही मारने लग जाता हूँ। तो गाइस फिर आप लोग यहाँ पर देख सकते हो मैं इन सारे ज़ॉम्बीज़ के ऊपर मिसाइल छोड़ता जाता हूँ, छोड़ता जाता हूँ, छोड़ता जाता हूँ, इतनी छोड़ता हूँ कि फिर ये सारे ज़ॉम्बीज़ यहाँ पर मर जाते हैं। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो इन मेरे सारे ज़ॉम्बियों को मार दिया है। इसी के साथ साथ गाइस हमारा जो सेकंड चैलेंज होता है जो मिस्टर मीट ने दिया होता है वो कंप्लीट हो जाता है। तो गाइस देखो जबी के जबी मैं वहाँ से अपना जेट पैक को लेके निकल जाता हूँ। क्यों? क्योंकि भाई अभी इसी हाल में मुझे सारे के सारे जो मिस्टर मीट ने चैलेंज दिए थे वो कंप्लीट करने हैं। तो यार गाइज आप लोग अभी देख सकते हो कि मैं अपना जेट पैक लेके अपने घर पर आ चुका हूँ। तो यार गाइज देखो भाई मैं अपने घर पे पहुंचने के बाद सोचने लग जाता हूँ कि मिस्टर मीट का चैलेंज क्यों नहीं आया, यानी तीसरा चैलेंज क्यों नहीं आया है। तो जैसे मैं ये सोच रहा होता हूँ तो तभी मेरे पास मिस्टर मीट का तीसरा चैलेंज आता है। तूने मेरा चैलेंज पहला और दूसरा तो बहुत ही आसानी से कंप्लीट कर लिया है, और लेकिन जो मैं तुझे तीसरा चैलेंज देने वाला हूँ वो बहुत ही ज़्यादा खतरनाक है, और तूने उसे पूरा कंप्लीट नहीं करा तो मैं तेरे दोस्त को मार दूंगा और तुझे घर में घुस के मार के आऊँगा। और तीसरा चैलेंज ये है कि तुझे चलती हुई ट्रेन को फोड़ना होगा, यानी ब्लास्ट करना होगा। और तूने मेरा तीसरा चैलेंज पूरा नहीं करा तो मैं तेरे दोस्त को मार दूंगा। ले अपने दोस्त की आवाज़ सुन। अरे अरे मुझे छोड़ दो मिस्टर मीट, मैंने दो दिन से खाना नहीं खाया, मुझे कोई बचाओ। अरे नहीं मेरे दोस्त को कुछ मत करना, ये क्या, ये तो मेरा फोन काट दिया। तो चलो यार जल्दी से मुझे जाना होगा अपनी मस्टंग कार से इसे ट्रेन को ब्लास्ट करने के लिए। अगर मैंने उस ट्रेन को ब्लास्ट नहीं करा तो मिस्टर मीट मेरे दोस्त को मार देगा। तो फिर क्या गाइस, फिर मैं अपनी मस्टंग जीटी से फुल स्पीड में भगा के पहुंच जाता हूँ रेलवे स्टेशन के पास। और फिर क्या गाइस, जैसे मैं रेलवे स्टेशन पे पहुंचता हूँ तो ये क्या गाइस, मेरे आने से पहले ही ट्रेन तो निकल चुकी है। तो जल्दी से गाइस मैं उसका पीछा करता हूँ। और फिर क्या गाइस, फिर मुझे इतनी तेज़ गुस्सा आ जाता है कि भाई मैं ट्रेन को पकड़ने के लिए इतनी तेज़ जाता हूँ, इतनी तेज़ जाता हूँ, ओवरटेक करके उसे आखिरकार उसकी पकड़ ही लेता हूँ। और फिर क्या गाइस, जहाँ पर ट्रेन आधे घंटे में पहुँचने वाली होती है भाई मैं उस जगह पे जाके पहुँच जाता हूँ। और देखो गाइस, मैं सोचने में ज़्यादा देरी नहीं करता, क्यों? क्योंकि मैं स्टिकी बम्प लाया था पहले से थी और मैंने इतने सारे स्टिकी बम्प लगा दिए और ट्रेन भी आ चुकी है। जल्दी से मैं पीछे हट जाता हूँ और फिर देखता हूँ इसे ब्लास्ट होते हुए। और देखो गाइज अब मैं इसे कैसे ब्लास्ट करने वाला हूँ। तो भाई जैसे मैंने ब्लास्ट करी, पर ये क्या भाई मैंने तो दूसरी वाली पटरी पे लगा दिया, यानी गाइज एक पटरी पे, इस वाली पटरी पे नहीं लगाया मैंने, उससे अगली वाली पटरी पे लगा दिया। तो यार देखो भाई हमारा तो हो चुका है पोपट भाई, मैंने दूसरी पटरी पे लगा दी।
गजब बेइज्जती है।
तो जल्दी से दूसरी भाई उससे आगे जाके पहुंच जाता हूँ पहले ही। तो गाइज आप लोग देख सकते हो मैं बहुत ही ज़्यादा जल्दी जल्दी इतने सारे स्टिकी बम लगाने वाला हूँ। दोनों पटरी पे लगा दूँ, अब किसी पटरी पे भी आएगी फटेगी तो मैं फोड़ के ही रहूँगा, यानी तीसरा चैलेंज भी कंप्लीट करके रहूँगा। तो अब चलो गाइज हमने इतने सारे स्टिकी बम तो लगा दिए, अब ट्रेन आने का इंतज़ार करते हैं।
Two hours later.
तो चलो भाई फाइनली ट्रेन भी आ चुकी है, अब जल्दी से इस ट्रेन को ब्लास्ट कर देते हैं। तो आप लोग देख सकते हो भाई मैं इसे एक्टिवेट कर दिया और भाई मैंने इसे ब्लास्ट तो करा, पर ये तो हुआ नहीं भाई। और देखो गाइस ट्रेन भी जा चुकी है और तभी भाई मेरे पास मिस्टर मीट की कॉल आती है और मिस्टर मीट ये कहता है तूने मेरा तीसरा चैलेंज कंप्लीट नहीं किया, मैंने तेरे दोस्त को मार दिया, अब मैं तुझे भी मारने आ रहा हूँ तेरे घर पर आकर। तो देखो गाइस मुझे तो आता है बहुत ज़्यादा रोना और ऊपर से इतना गुस्सा भी आता है, समय पहले मैं घर पहुंचता हूँ। तो हाँ तो यार गाइस देखो मैं अपने पुराने वाले घर पे आ चुका हूँ और मैं अब मिस्टर मीट को यहीं पर मारने वाला हूँ। तो अब देखो गाइस मैं अपने पुराने वाले घर पे क्यों आया, क्योंकि भाई मिस्टर मीट को मारने के लिए मुझे कुछ यहाँ पर सामान लेना था। पर गाइस देखो मैंने यहाँ पर सोची नहीं थी क्या होने वाला है मेरे पास यहाँ पर इस घर में आने के बाद। तो देखो गाइस जैसे मैं सीढ़ी पे चढ़ के ऊपर वाले फ्लोर पे पहुंचता हूँ तो अचानक से मेरे साथ ये होता है। और देखो गाइस अचानक से मेरे सामने आके मिस्टर मीट खड़ा हो जाता है और मुझसे ये कहता है हा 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 देख मैं जिस इंसान को भी देख लेता हूँ मैं उसको खा जाता हूँ, लेकिन एक मिनट मैं तुझे नहीं खाने वाला ना मैं तुझे मारने वाला। क्या मिस्टर मीट मैंने तुम्हारा क्या किया है, तुम मुझे क्यों नहीं मारोगे? और एक सेकंड, क्या तुमने मेरे दोस्त को मार दिया है? मैंने तेरे दोस्त को नहीं मारा है, तेरा दोस्त जिंदा है। अच्छा हुआ तुमने मेरे दोस्त को नहीं मारा और मुझे भी नहीं, लेकिन तुमने क्यों नहीं मारा? अरे वो तो मैं तुम्हारे साथ मजाक कर रहा था, मेरी बहुत बड़ी आदत है मजाक करने की। हा हा हा। क्या तूने मेरे दोस्त को नहीं पकड़ा था? अच्छा तू मेरे साथ इतनी देर से मजाक कर रहा था, अभी रुक, अब मेरे को बहुत ही ज़्यादा गुस्सा आ गया, अब तुझे बताता हूँ। यार मिस्टर मीट मेरे साथ इतना तगड़ा मजाक कर रहा था, मेरे को बहुत ही ज़्यादा गुस्सा आ चुका है, अब मैं उसे बिल्कुल भी नहीं छोड़ने वाला। साला मिस्टर मीट जाहिल गवार, उनने मुझे इतना सताया। क्यों तूने मुझे जाहिल गवार बोला, अब मैं तुझे नहीं छोड़ा, उड़ा उड़ा के अब मैं तुझे मारने वाला हूँ। अरे मिस्टर मीट मैं तो मजाक कर रहा था यार, कोई मुझे बचाओ यार, ये तो मुझे उड़ा उड़ा के मार रहा है, इनने तो मुझे मार दिया। अगर तुम्हें न्यू अपडेट में न्यू हाउस चाहिए तो वीडियो को लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर दो और कमेंट बॉक्स में मिस्टर मीट ऑफ लिख दो कुकड़ू के साथ साथ।